नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे, मैं पूनम आपके साथ। झारखंड के रांची में सीएम आवास में गठबंधन दलों के विधायकों की बैठक खत्म हुई। 45 मिनट चली बैठक की अध्यक्षता मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने की। बैठक में शामिल विधायकों से हेमंत सोरेन ने कहा, सोशल मीडिया और अखबारों पर ध्यान न दें, मैं किसी भी कीमत पर इस्तीफा नहीं दे रहा हूं। साथ ही सभी विधायकों को अभी रांची में ही रहने का निर्देश दिया गया है। चर्चा है कि सभी विधायक मिलकर वनभोज में जा सकते हैं। बैठक से बाहर निकले कांग्रेस के विधायक प्रदीप यादव ने कहा कि हेमंत सोरेन अभी मुख्यमंत्री हैं और आगे भी मुख्यमंत्री बने रहेंगे। विधायक मथुरा महतो ने कहा, सरकार पर कोई संकट नहीं है, सीएम हेमंत सोरेन है और वहीं बरकरार रहेंगे। उन्होंने कहा कि इस्तीफे की बात सही नहीं है, जैसा है वैसा चलता रहेगा। मिथिलेश ठाकुर ने कहा, हेमंत सोरेन हमारे सर्वमान्य नेता हैं, वहीं मौजूद रहेंगे। पत्रकारों ने जब पूछा कि फिर वह विधायक दल की बैठक क्यों, इस पर उन्होंने कहा, नए साल में हम सभी मिले हैं, गठबंधन में शामिल सभी दलों के विधायकों से मिले और मिठाइयां खाई है। विधायक इरफान अंसारी ने कहा कि बैठक में एक लिफाफा था, मैंने उस लिफाफे को खोला जिस पर लिखा था अगले 25 साल तक हेमंत सोरेन की सरकार रहेगी। बैठक नए साल को देखते हुए बुलाई गई, ईडी के संबंध में कोई चर्चा नहीं हुई। वहीं अंबा प्रसाद ने कहा कि सरकार के खिलाफ चल रही साजिश पर चर्चा हुई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बने रहेंगे, यह तय है। ईडी का अंतिम समन था जिस पर उन्होंने जवाब दिया है। बैठक में नलिन सोरेन, सुदिव्य कुमार सोनू, बेबी देवी, समीर मोहंती, रामदास सोरेन, संजीव सरदार, मंगल कालिंदी, सविता महतो, दीपक बिरुआ, नीरल पूर्ति, जोबा मांझी, सुखराम उरांव, दशरथ गगरई, भूषण तिर्की, वैद्यनाथ राम, मिथिलेश ठाकुर, अंबा प्रसाद, जय मंगल सिंह, भूषण बाड़ा, रामचंद्र सिंह और सत्यानंद भोक्ता समेत सैंतीस विधायक शामिल रहे। इसी के साथ बने रहे Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।